चलिए आज शुरू कर रहे हैं फार्मा को मुसी का लगना यह लास्ट लेक्चर है यूरे नंबर बन हम लोग पढ़ रहे थे और यूरे नंबर बन में लास्ट टॉपिक के एक्जाम है कभी कभी रेनली पूछा गया है बहुत इंपॉर्टन भी नहीं है इस चैप्टर से दो आज को जान लेते हैं कि क्या है है यूस और युटो एक्टिव ऐसो डॉक्ट इंवेस्टिगेशन ऊपैयोजिन नाम बहुत कुछ को सब्सक्रार का मतलब गया इसपर का मतलब आपको बीपर के समझते हैं पहली बात पर एक डारीज की सिकेशन जांश पढ़ता करना कूछ किसी ऐसी तत्र का पता लगाना जो छुपा हुआ है जो मालूमल नहीं हुए किसी प्लांट या एनिमल के अंदर कुछ पता करते हैं उसे बुलते हैं बायो जैंटिक इंटिक इसो क्या होता है आपको पता है को ऐसे दो कंपाउं जिसे मैं आप से कहा वान यह वन और वान यह दू और वान श्री है ना तीनों के तुसरे का इसो टो पर तीनों तो बहुत ही अच्छी चीज है तो इसको समझें से पहले चुटी सी कहानी में आपको सुना देता हूं यह को समझें जैसके एक तोल पे किसी बंदे एक आदमी ने कोई एक गढ़ा कोद रखा है ठीक है इसको समझे इस तरह से मैं सिंधार हूं कि पानी को दो दिन रोग के रखो और दो दीन आप रोग के रखो और क्या करना है कि कॉन पानी फोल दिया वह भाया हम तो नहीं खोले अगले दिन जब किसी ने पानी खोला तो जो गढ़ें पानी है और यह दिन जब किसी ने पानी खोला फिर उसको पूछना ही नहीं पड़ेगा किस ने पानी खोला तो कुछ किले सांगे रहा है इसका मतलब जो यह कलर उसने प्रेजा ना जिस कलर की है उसने पता लगा रहा है सब्सक्राइब आपको पता है क्या होता है सब्सक्राइब आपको यह पता करना है कि यह आक्सीजन निकला यह आक्सीजन कार्बन डाया कि वाटर से आपको इसके पास भी ऑक्सीजन है इसके पास भी ऑक्सीजन है हम कैसे पता लगाएंगे कि यह जो ऑक्सीजन निकला वो इससे निकला कि इससे निकला कि सब्सक्राइब किस प्रॉसेस से बन रहा है यह पता लगाना थोड़ा सा कठी हिए तो उस समय रेडियो एक्टिव आइसोटोप हेल्प करता है यहां पर रेडियो ऑक्सीजन के आइसोटोप कौन कोंस होते हैं अप्सीजन सत्रा और और अप्सीजन अठाव दो आइसोटोप करते हैं अब हमको पता करना है कि यह उसक्राइब कौन सा है तो हमने कहां तो निकला तो क्या वारूं चल गया यह कहां साया माँ चल गया यहां की जलता मया है यहां से वाक्स अचमानि यही इसोटोप की मदद से हमको एक्चोड साइक्डित कि साइक्ल को कहौँ से लिए हमको एक्चुए प्रोसेस मरुम चल जाता है कि प्रोसेस हो कौन से था है हमको एक्चुब सक Liz you can सब्सक्राइब करके हम यह पता कर सकते हैं कि पानी कि सघर से निकला है जम्टेव बंन रहे निकि ऑफ्सक्राइस रोड़ा थांथिटन यहां इंटोपसा के निचाक सब्सक्राइब करोक। इसे करेंगे कि इंसाइट अप्लांट और इनिवर बोडी थाउजंस ओफ बायोगेमिकल साइकिल सार प्रोसेश इट सेल्फ लाइकल लाइबोरेट्री ठीके बिट हेल्प आप बायोजंटी के इमेस्टिगेशन और यूज ऑफ इनियुज ऑफ इनियुज की आइसोटोब वी थी और यूज निए पकी हमको नहीं पता क्यों हाँ से आया में ट्रेक्वलट के लिए इसका चुनिल लगा तो जो क्या था आइसोटोब और जो और के बात मालूभ चला है वह मूं और यह वग्या है कि डेक्निक तो उसी तरह यह जो लगा तार के रिजन हमागुं चला इसी पहते हैं आउक है तुर च्राइसा टेकिनिक इस घफटे जटलर धेते हैं हॉ सबौटार ऑफ तो और इसी पॉलिकुन जो मार्किंग करते हैं इसी वो रेडियाक्टिव लेवलिंगे यहां पर आपकर यहां मार्क पर क्या जिस एक सिंपल सा है अब यह जो आपकर ट्रेशर के पीख है बैसिकली तीन इस तरीके से होता है वो तीन तरीका कॉंपोंस है उसे और इस ड्राफ्ट तो बोर्ड पी इतना जाता थियोरी लिखना और समझाना आसान नहीं है होता है तो चलिए स्टार्ट करता हूँ अपने बनाए हुए नोट से अब आपको बताता हूँ कि आगे का टॉपिक कैसे पढ़ेंगे था हमारा हेडिंग क्या था यूज ओफ रेडियो एक्टिव आइसो टोप सिंदा इन्वेस्टिकेशन और बैयोजन्टिक स्टेडी जो कि रेडियो एक्टिव आइसो टोप की हेल्प से करते हैं जोसे कहते हैं ट्रेसर टैक्निक्स तो ट्रेसर टैक्निक्स तो इसको और किस नाम जानते हैं और जिस आइसो टोप की हेल्प से करते हैं उस आइसो टोप को रेडियो ट्रेसर रेडियो एक्टिव ट्रेसर या रेड सबसे पहला काम क्या होगा कि हम रेडियो एक्स्ट्यू आइसोटोप को पहचानेंगे कि किसकी हल्प से हमें काम करना है उसको पहचानना दूसरा step क्या होगा कि उस रेडियो एक्टिव आइसोटोप को अपने प्लांड के बॉड़ी के अंदर इंसर्ट करना और तीसरा step है कि metabolic cycle पूरा होने के बाद उसके quantity को पता करना कितनी quantity में कहां से मिल रहा है ये तीन टेक्नी steps होते है देखें पहला step है रेडियो लेबल कंपाउंड को प्रिपरेशन करेंगे दूसरा है introduction of labeled compound into a biological system आप क्या करेंगे जो लेबल कंपाउंड है उसको हम प्लांट के अंदर biological system में insert करेंगे और तीसरा step है separation and determination जो लेबल कंपाउंड था उसको अलग करेंगे और determine करेंगे कितना fraction यानि various fractional biochemical fraction at later time बात मैं हम पता करेंगे कितने fraction में कितनी quantity में वो produce हो रहा है तो यह तीन step है तो उसलिए पहले step हो ठोड़ डेटेल पढ़ लेते हैं तो पहला step है radio label compound preparation देखें क्या होता आपको देखें सबसे पहले जो radioactive compound होता है उस पर इसे basically carbon है या hydrogen है उसको हम लोग use करते हैं और C14 को पहले बनाते हैं radioactive isotope को पहले बनाया जाता है तो कैसे बनते हैं दो टेक्निक है पहला वो nitrogen में अगर हम bombarding कर दे ऐलमोनियम और बेरेलियम नूकलियस को लेकर के तो N14 से हम उसको बना सकते हैं C14 और दूसरा है कि कि हमारा algae होता है उस chlorine के अंदर हम जो carbon dioxide वो लेता है इंटेक करता है वो carbon dioxide हम उसको C14 वाला दे दे तो उससे भी हम carbon dioxide क्या कर सकते हैं उससे carbon को प्राफ्थ कर सकते हैं यह दो हो गए अब दूसरा step है कि introduction of radioactive labeled compound अब जो बन गया है isotope उसको plant के body में डालना कैसे है ठीके तो अब उसको डालने के लिए क्या होता है कि before introducing the radioactive isotope following points consider हमको सबसे पहले एक चीज़ ध्यान देनी है डालने से पहले तीन चीज़ ध्यान देनी पहला specific site and part इनि plant के कि site पे किस part पे हमको introduce करना है पहले इसको पता लगाना है पहला चीज दूसरा कितना किस time में introduce करना है किस time पे temperature क्या हो humidity क्या हो climate condition क्या हो किस time पे करना है और तीसरा कितना minimum quantity हमको introduce करना है ये تीन चीज़ को पहले ही consider किया जाएगा और उसके बाद अलग-अलग method है, उस method से हम लोग कर सकते हैं, जैसे कि पहला है root feeding method, यानि हम जिसके द्वारा देंगे, root के द्वारा insert करेंगे, दुसरा है stem feeding method है, इस stem द्वारा insert करेंगे, ठीक है, direct infection में क्या है interaction में, कि हम जो direct जिस पार डाला है, वहाँ पर insert कर देंगे, infiltration method है, inflating method है, और spray technique method है, अलग-अलग techniques method है, इसको बहुत detail आपको नहीं जानना है, क्यों यह बहुत important topic और साबसे नहीं आएगा, अगला है separation and determination of labeled compound in various biochemical fraction, अब जो क्या हो रहा है, जो हम ने डाला है, अब क्या होगा, वो radioactive labeled compound गया, और अंदर जाके metabolic process के द्वारा क्या अब secondary metabolite कितना बन रहा है, कितना fracture बन रहा है, इसको check करना है, यह हमारा तीसरा step है, इसमें अलग-अलग steps है, इसके किवाल नाम जान लीजे, अगर आपको बहुत detail पढ़ना है, तो आप books से अपने refer करके notes बना सकते हैं, मेरे ख्याल से इतना काफी है, आपको बहुत detail नही जिसके दौरा हम लोग पता करते हैं, तो जी रहा friends, यह रहा आपका पूरा का पूरा unit 1, फार्मकोमन उसी खतम हो गया, अब हम लोग drugs के बारे में पढ़ेंगे, तो unit 2 स्टार्ट करेंगे, और वहां स्टार्ट करेंगे, thank you so much, take care, bye-bye.